नमस्कार दसक्विन मैं हूँ आचार रामकृष्ण सास्तरी और आपका आपका यूटूब चैनल एस्ट्रोजर एक्षपर्टि में आपका श्वागत है आईए आज हम बात करते हैं अगर आपके पैसे फशे हो तो करजदार खूद आकर आपके पैसे लोटा के जाएगा ये विधित जो उपाय है मैं अभी आपको बताने वाला हूँ इसको करते समया मन में विश्वास और आस्ता होना चाहिए तब ही जाके आपको इस पुजन के अप इस उपाय का शिक्रफल आपको प्राप्त होगा संभवत पुजन अत्वा उपाय करते समया शूर्य उदय से लेकर शूर्य आस्ता से पूर्वही कर लेने चाहिए आज में जो उपाय आपको बताने वाला हूँ ये उपाय मंगलवार अत्वा सनिवार के दिन अगर करेंगे तो शहज फल आपको प्राप्त होगा तो करना क्या है आपको सरपर्थम उपाया आपको लाल कपड़ा लाएं लाल कपड़ा में दो कौड़ी और एक नारियल और कुछ सिक्के बिनागी नहीं कुछ सिक्के और काली राई राई लेके राई रखना है और एक मोतिशंक लाके मोतिशंक रखना है उसको गाट बंद करना है फिर जो सफेद कपड़ा हो सकता है लाल कपड़ा शवा मिटर लेके यह सभी बस तुम्हां रखने के बाद सरपर्थम जो इसान कोड़ वाला कोना है ये और जो नहरित्य कोड़ वाले के जो कोना है ये पकड़ क्या उसको गाट लगाएंगे गाट लगाने के बाद जब गाट लगाएंगे आप जिनको अपने पैसा दिया है उनका नाम और गोत्र भी पताये तो गोत्र नाई तो उनका नाम उच्छारण करेंगे उसके बाद जब दो और जो बचे उसको गाठ लगाना है जब गाठ लगाएंगे अपना नाम गोत्र और хочется अपने मनो कामना उस गाठ लगा ते समय आपको उच्छारण करना है गाठ लगाने के बाद फिर जो पहले उसका नाम लेकर जो आपने गाठ लगाए थे उसी दोन दोन कोने को दुबार आपको गाठ लगा देना है लगाने के बाद या तो आप घर में या फिर कहीं नजदिक माःभगवती के अगर मंदर है तो वहां ले ज आकर आप उसको रखेंगे और अपना मनो कामना उच्छारन करके आप आईए और ध्यान रहे ये उपाय करके आप घर आते समया पिछे मुड के नहीं देखना और मन में सुद्ध विचार और वही संकल पर रखते हुई ये कारे करके आप वपिस घर आईए घर में आने के जहां अपना पैसा रखन दारन करते हैं वहां ले जाकर एक शुपारी वहां रख दे और भगवान गणेजी और मालक्षमी से प्रात्रा करें कि जो उपाय में करके आया हूँ उस उपाय के माद्धेम से और इस शुपारी के माद्धेम से मालक्षमी और गणेजी प्रशन होकर अमारा धन फशा हुआ वह हमारे घरा जाएं इस पर करके काम न करके वो जहां धन संचे करते हैं वहां वो शुपारी रख दें और उस चेत्रों को आप बंद करके अपना नित्य कर्मा आप करते रहें तो पर्थम पाई यहें यह करते हैं किसी का टोका टाके नहीं होना चाहिए और मन में आस्ता और विश्वास की साथ आप करना है और मंत्र उचार्ण करने के ज़रूरत नहीं है और मंत्र अगर उचार्ण करने की ज़रूरत नहीं है और दूसरा उपाय है अगर आपको इस तरसे पैसे फसे हुए है तो आपके एक नारियल लाए एक नारियल लाके उस नारियल को जिदर से आख बने होता है उदर साइड में जो आख बने होते हैं उस आख में आपको तीर शिक्के रखने दो आख बने होते हैं अपको तीर आख बने होते हैं उनके द तो आख पर आपको शिक्का रखना ये शिक्का रखके लाल कपड़ से उसको बाध देना है और बाधने के बाद मा लक्ष्मी के सामने विद्दिमान होकर लाल चावल और लाल पुष्प लेकर मा भगोती से प्राथन करें हे मा भगोती श्रीफाल्व के नेत्रपर जैसा मैंने दक्षणा अरपण किया है दक्षणा रखा है और इसी तरीके से मेरा गया हुआ धन भी मेरे नेत्रपर आए और मेरे घर के अंदर वो धन लोट कराए इस परकार की काम ना करके आप घर में जो सबसे अंधेरा कोना है उसमें ले जाकर इसको रखना है अगर अंधेरा कोना नहीं है तो कहीं उसको अंधेरा करके उसको उस जगह रख के आना है और इसको 41 दिन तक इस परकार रखें कि ये हिले भी ना और जहां रखेंगे वहां 41 दिन तक किसी किसी परकार से चाहाँ दना ना जाता हो अगर ऐसा इस्तान नहीं है तो आप उसमें किशी कपड़े पड़े से अत्ते दिशे वहाँ आप अंधरा करके उसको महां रखें रखते समया पहले उसमें 600 ग्राम चावल ले और लाल सिंदूर से उसको रंग ले रंगने के बाद निच्चे ले जाकर वो रखें और उसमें 2-4 गुलाव के फोल रख दें और उपर से ओ नारियल जो शिक्के लगा के आँख बंद गर के कपड़े में आपने रखें वो नारियल ले जाकर वहां आप रख दें यह चुपचाब रखना है और यह रखते समय ध्यान रहे शाम के समय करना है वो शक्ता है शुक्रवार के दिन अगर करेंगे तो ज्यादा अच्छा आपको रिजल्ट प्राप्त होगा तो इस तरह से अगर आप करके आएंगे तो आपके जो फशे हुए पैसे हैं वो चालिस दिन के अंदर आपका धन घर लोटकर आएगा और आपको जिस तरह से आप परयत्न कर रहे हैं इतना परयत्न भी आपको नहीं करना पड़ेगा और घर में घर में धन आगमन का और पैसे ना भसे इसके लिए घर में माताएं भैने सिर्शुक्तम नामक जो पुस्तक है उसमें शोला रिचाय लिखी हुई है वो चीज अगर पढ़ेंगे तो कभी धन आगमन में बादा अपको घर में आएवा धन शंचय करने में बादा अगर आप पाट करेंगे सामक शमाई घीके दिबगज लागे तो घर में सभी परकार के शुक्ष शंपति और धन की स्थिति सदय परिपूड रहेगा अस्तमत्र आच इतना ही अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें हमारे इसके लाबा अन्य चैनल एस्टो गुरजी छपार वो चैनल भी हमारा बना हुआ है तो कुछ चीज इसमें है तो कुछ उसमें भी है तो आप उसमें भी जाकर आप सब्सक्राइब करें और उसमें भी जाकर आपके जो भी समश्या है वो वीडियो देखें और इस वी मैं आपको बताने के कोशिश भी करूँगा और डबल एट डबल नाइन डबल जीरो और डबल सेवन इस नमर पर अगर आप अपना समस्या लिखकर वाड़सप करेंगे तो मैं आपको वाड़सप के मात्यम से उसका आपको रिपलाई करूँगा अथवा उसके कुछ समय के बा और फसेवे पैसे सिग्र आपके घर के अंदर परविशकरी कहरी हो